हिमाचल प्रदेश में इस बार मौनसून में बारिश लगभग 41 फीसिदी से नीचे तरच की गई है। प्रदेश के सभी जिलों में बरसाद समाने से नीचे चल रही है। ऐसे में अब मौसम विज्यान केंद्र ने 18-24 शुलाई के बीच प्रदेश भर में बारिश होने का पुरवानुमान जिताया है। जिससे प्रदेश वासियों की उम्मीद बड़ी है। शिमला मौसम विज्यान केंद्र के मौसम विज्यानीक संदीर कुमार शर्मा ने बताये की। कांगला, मंडी, सिर्म और सोलन जिला के कुछी लाकों में भारी बारिश शोने का भी पुरवानुमान है। वही प्रदेश विर में मौनसुन की अब तक की स्थिती देखे। तो प्रदेश में मौनसुन अभी तक समानी से नीचे चल रहा है। मौसम दैग्यानिक संदीब कुमार्श शर्मा ने बताये कि इस बार मौनसुन में समाननी से 41 पीसदी कम बारिश तरच की गई है। प्रदेश के सभी जिलों में बारिश कम दर्च की गई है। वही जुलाई महीनी में सिरफ मंडी और कांग्ला में समाननी बारिश तरच की गई है। इसके अतरिक तबाकी सभी जिलों में मौनसुन कम जोर नजर आया है। पूर्च कांग्डा से 24 गंटों में जो हमारे डिस्टिक कांग्डा है बिलासपूर इन क्षेत्रों में कुछ एक ख्यों मलत्तानों में हल्के से मद्धियम बारिश रिकोर्ट की गई है। दरमशाला में वेरी हैवी बारिश रिपोर्ट की गई पिछे 24 गंटों में जिसमें 14 संटीमिटर के आसवाज बारिश कोड़ की गई थी और अगामी देखिए चार से पांच दिनों की बात करें तो देखिए आज अठाथ तारीक से लेके अगले आपने लाइटनिंग होने की संभावना है तो दिन के अगर प्रदेश में समाने चल रहे हैं और देखिए अगर आंगणों की बात करें तो देखिए अभी पूरे प्रदेश में ही जो बारिश है समाने से किसानों में हलके संभावना है और ये जो अगामी देखिए पांच से चे दिन तक जाई रहने की संभावना है पूरे प्रदेश में। 2024 के लिए अड्मीशन ओपन आज ही संपर्ग करें।